मेरी जानकारी के हिसाब से क्रिमिनल मेजर एक्ट्स जो सदन के द्वारा पारिथ है, पूरे देश में प्रभावी है, ऐसी स्थिती में राजी सरकार के द्वारा समिक्षा के लिए कमीटी बनाया जाना जब इसके क्रियानिवन की दिथी भी तै हो चुकी, वह प्रभावी हुपी हो चुका तो ऐसी इस्थिती में ये तो देश के संग्य धाचे के लिए चिंता का विशे है कि केंद्र सरकार द्वारा जिस कानून को परल्यामेंट ने पारित करके बनाया केंद्र के द्वारा कोई भी राजिस सरकार को इस समन्द में छूट परणान नहीं किया गया है और ऐसी इस्थिती में ऐसे द्रस्टब याना ये निश्चित उपसे संग्य धाचे का और संबिधान विशे संग्यों को भी अपनी राय दिनी चाहिए अब कौन क्या बयान देते है मुझे उससे कोई लियना देना नहीं है देश का संबिधान हरेक जाती धर्म समुदाय परंपरा सब के हित पोशक है और देश के संबिधान को चुनोती देने की स्थिती इस देश में किसी भी राज सत्ता पर बैठे हुए व्यक्ति को यह दिकारी प्राप्त नहीं है अब उसके राजनेतिक आप शब्दा बली का इस्तेमाल करके छदम भासा का इस्तेमाल करके अपनी भावना ब्यक्त कर सकते हैं लेकि संबिधान के वहिद्दाई तुमें सब का सम्मान करना आवश्यक है माने वरा ख्लेश यादव जी परिवार में ठीक है न सब एक परिवार के पांस सदस संजद पहुँच गए हलाकि आपका रेकॉर्ड रहा है ट्रेक रेकॉर्ड और यादा का रहा है गटबंधन के अंदर अंतर विरोध क्या है कि अगर एंडिये विरोधी इताक्तों को एक जुट करने की बात हो तब मुंडे मुंडे मते भिन्ना उत्तर प्रदेश में रहा है अब ऐसी में आप दूसरे के घर में अगर देख इतनाव देखना चाहते हैं तो अपने घर में तनाव को जिरा सावलोकन कर लिए मैं मानिये जैराम रमेश जी से जानना चाहता हूँ कि डॉक्टर मनमोहन सिंग की आर्थिक नीती आने के बाद दुनिया के अंदर में बैश्वी करन की प्रतिश्परधा के बाद सावजिनिक छित्र की कंपनियों पर चिस तरीके से कॉंग्रेस पार्टी ने विनिवेश के नाम पर उसको बंद कर दिया इसे बिहार में ही भारत बैगन की कंपनियों एंटी सी की कंपनियों एमडी पील की कंपनियों उसके बाब जूद आप निवेश की बात करते हैं आपने तो सावजिनिक छित्र की कंपनियों को विनिवेश के नाम पर उसको बेच डाला और अब तो आप निवेश का प्रबचन करते हैं तो मन में चिंता होता है कि डॉक्टर मनमोहन सिंग की नीती साफ असाहमत है क्या विकासिल इंसान पार्टी के मानिवर मुकेश रहनी के पिता की जिस निर्मम तरीके से हत्या की गई वो निश्चित रूप से चिंता का विशे है और 48 घंटे के अंदर में एक ब्लाइंड केस जिसका न कोई इन्फॉर्मेंट था न कोई गवा था और पुलिस ने तमाम तथ्यों का खुलासा कर दिया है तो निश्चित रूप से एक महत्वपुन पक्ष है लेकिन हमारी चिंता यह है कि कि 14 घंटे के बाद मानने तेजस्चु यादो अपने राजनेतिक सहयोगी मुकेश सहनी के पिता स्री जी की हत्या के बाद एक शब्द संबेदना के टूटर के माध्यम से ब्यक्त करने में लग जाता है तो यह लगता है कि प्रशासन तो संबेदन सील है लेकिन विकासिल इ अब इस समत्री का मामला है बिल्ली उची नियाले को समंद में अंतरिम निर्ने लेना है अब जो भी मामले एक भी एक सराब का मामला उत पाइड़ घर घर सराब पहुचा देना अभी पंजाब के अंदर में आप पार्टी की सरकार ने क्या किया 24 घंटे सराब की दुकाने खोलने का फैसला लिया यह तो निश्चित रूप से चिंता का विसे एक सामाजिक महापाप के साथ साता आर्थिक महापाप किया गया है तो निश्चित रूप से समानता का उद्वोधन होता है हमारे सम्विधान में हर नागरिक को चाहिए वो किसी भी रूप का हो उसको समान अधिकार मिलना चाहिए और इसकी गारंटी करना केंद्र राजे से लेकर केंद्र शाषित प्रदेश की जिम्मेवारी बनती है लोक तंत्र में बिरोधी पक्ष को अपना आंदोलन करने का अधिकार है लेकिन मैं ट्यूटर बववा से यह त्यस्वी यादों से यह जानना चाहता हूं कि पूरे बिहार के अंदर में सिक्षक पात्रता सिक्षक भरती परिक्षा तीसरे चरण का होना है तो आप उसको बाधित करना चाहते हैं बीस तारीक को चुकि 20 तारीक को आप परदर्शन करेंगे और 20 को परिक्षा केदर तक बच्चे जाएंगे तो बच्चों को नौकरी के अवसर मिल रहे हैं तो लगता है कि आपके मन में मनह पीड़ा है इसलिए आपने इसे कारिक्रम आयोजित किये जिससे की सिक्षक भरती परिक्षा में चात्र चात्राओं को युवक युगतियों को बाधा उपस्थित हो